red brick और डबल AAC block में क्या अंतर होता है? अगर घर बनाते समय हम यूज़ करें तो red brick को हम यूज़ करें या फिर डबल AAC block को हम यूज़ करें, हमारे लिए सही कौन सा रहेगा, किसमें पैसे की बचत होगी, कौन सा ज़्यादा हमें कॉस्ट आएगी, तो आज की video में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो यहाँ पर साइज की बात करें डबल AAC block की, तो यहाँ पर होता है छः सौ पच्चीस इंटू दो सौ इंटू सौ एम एम, इस साइज का भी होता है छः सौ पच्चीस इंटू दो सौ इंटू डेढ़ सौ एम एम का होता है और छः सौ पच्चीस इंटू दो सौ इंटू दो सौ एम एम का होता है। जो हमारा छः सौ पच्चीस इंटू दो सौ इंटू दो सौ पच्चीस एम एम होता है। इसके बाद में छः सौ पच्चीस इंटू दो सौ इंटू सौ एम एम को हम फोर इंच का ब्लॉक कहते हैं। इसके बाद में छः इंच का ब्लॉक कहते हैं इसे, और फिर आठ इंच का ब्लॉक कहते हैं, और जो हमारा दो सौ पच्चीस एम एम है इसको हम नौ इंच का ब्लॉक कहते हैं। वेट की बात करें तो यहाँ पे हमारा जो डबल AAC block होता है, जो चार इंच का ब्लॉक होता है दस से ग्यारह के जी का होता है। जहाँ पर एक ब्लॉक आएगा वहाँ पे सात ईंट आपको रखना पड़ेगा, तो सात ब्रिक बराबर होता है पच्चीस के जी का। तो ये ब्लॉक का साइज बड़ा होता है और ब्रिक छोटे होते हैं। तो अब इसमें वेट comparison करें तो छः इंच का जो ब्लॉक होता है वो चौदह से पंद्रह किलो का होता है। एक ब्लॉक छः इंच का होता है, वहाँ पर दस से ग्यारह ईंटें आपको आएगी, तो उनका वेट होता है पैंतीस से चालीस किलोग्राम। जो आठ इंच का ब्लॉक होता है वो बीस से इक्कीस किलोग्राम का होता है। अब ब्रिक की तुलना में आठ इंच का ब्लॉक चौदह ब्रिक आएगी, तो जिसका वेट होता है पचास के जी। नौ इंच का AAC block पच्चीस किलोग्राम का होता है, ब्रिक की तुलना में सोलह ब्रिक आएगी। अगर हम ब्रिक की जगह ब्लॉक का यूज़ करते हैं तो डेड लोड काफ़ी कम हो जाएगा और जो ब्लॉक होता है वो ब्रिक की तुलना में काफ़ी हल्का होता है, क्योंकि अगर हमारा दो ईंटें रखी है तो आपका ब्लॉक चार आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कॉस्ट ऑफ लेबर वर्क की, तो इसमें कितना खर्चा आता है दोनों को काम करवाने में, तो दोनों का डिफरेंस हम देखते हैं। अगर दस बाय दस का आपका दीवार है तो उसमें ग्यारह सौ रुपये आपको खर्चा आएगा, और दस बाय दस का आपका जो red brick है उसका खर्चा आपको आएगा सोलह सौ रुपये। तो आप देख सकते हैं कि आपको कॉस्ट कम लगेगी ब्लॉक का काम करवाने में। अगर आप ब्रिक का काम करवाते हैं तो उसमें ज़्यादा खर्चा आता है। तो जॉइंट्स एंड वर्केबिलिटी की बात करें तो इसमें हमारा दस बाय दस का जो वाल है उसमें बहत्तर ब्लॉक आएंगे, और जो हमारा दस बाय दस का जो वाल है इसमें पाँच सौ ब्रिक आएंगे। तो आपको ब्लॉक कम लगेंगे और उसमें ईंटें ज़्यादा आएगी। तो एक सौ आठ जॉइंट्स आएंगे और इसमें छः सौ जॉइंट्स आएंगे ब्रिक के।
एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग की बात करते हैं तो 10 बाय 10 का जो ब्लॉक है और 10 बाय 10 का जो हमारा ब्रिक वर्क है उसमें बहत्तर ब्लॉक आएंगे हमारे। तो प्राइस ऑफ ब्लॉक की हम यहाँ पे पचास रुपये लेते हैं और ब्लॉक पचास इंटू बहत्तर करते हैं तो छत्तीस सौ रुपये हमारा आएगा और एक बैग आपका आएगा छः सौ पचास रुपये का। तो टोटल खर्चा बयालीस सौ पचास रुपये। तो इसमें ब्रिक का कैलकुलेशन भी आप देख सकते हैं कि पाँच सौ बीस आएंगे और प्राइस ऑफ एक ब्लॉक का तो सात रुपये, तो ब्रिक्स आप इसमें इंटू कर देंगे सात इंटू पाँच सौ बीस तो छत्तीस सौ चालीस रुपये आएगा। दशमलव पाँच ढाई बैग तो इसमें इंटू कर देंगे तीन सौ अस्सी का तो नौ सौ पचास रुपये आएगा। और जो मिट्टी होता है पच्चीस सेफ्टी लगेगा तो इंटू कर देंगे पचास रुपये तो बारह सौ पचास रुपये और टोटल खर्चा तो अट्ठावन सौ चालीस रुपये हमारा आएगा। हम ब्रिक यूज़ करते हैं तो उसकी कॉस्ट ज़्यादा आएगी, उसमें पैसे ज़्यादा लगेंगे। प्लास्टर करते हैं तो उसमें मटेरियल भी ज़्यादा आएगा अगर आप ब्रिक का यूज़ करते हैं। अगर आप AAC block यूज़ करते हैं तो उसमें मटेरियल कम लगेगा क्योंकि उसमें जॉइंट का स्पेस कम होता है। तो इस प्रकार से आपकी पैसे की बचत हो सकती है AAC block यूज़ करने में।